इस कहानी की शुरुआत में हमें फ्यूचर के कोलंबस शहर को दिखाया जाता है। यह वक्त 2045 का होता है, जहां अब गरीबी काफी ज्यादा फैल चुकी थी और इंसान कंटेनर में रहने लगे थे। हालांकि यहां कुछ चीजें एडवांस थी। पिज्जा ड्रोन की मदद से डिलीवर हुआ करते थे और सभी बच्चे और इंसान वीआर गेम ओएसिस को खेला करते थे, क्योंकि ओएसिस एक मल्टीप्लेयर गेम था जहां इंसान दोस्त बनाने के साथ साथ कोई भी अवतार चुन सकते हैं और अपनी मर्जी में जो है वो कर सकते थे। ओएसिस में बहुत सारे अलग अलग प्लेनेट थे जहां इंसान पैसों को भी जीत सकते थे। पैसे जीतने के लिए प्लेनेट डूम एक बहुत ही अच्छी जगह थी, क्योंकि यहाँ अक्सर फाइट चलती रहती थी, इसीलिए यहाँ इंसानों के अवतार ज्यादा से ज्यादा किल करके पैसे और वेपन जीत सकते थे। लेकिन अगर वो मारे जाते तो उनका स्कोर जीरो हो जाता है और उनके जीते हुए पैसे और उनके गैजेट चले जाते थे। इसीलिए इंसान इस गेम में हारने के बाद बहुत दुखी होते थे और वो कभी कभी तो सुसाइड करने का भी मन बना लेते थे। ओएसिस जेम्स हॉलिडे के दिमाग की एक उपज थी, जिन्हें उन्होंने 2025 में ओगडेन मोरो के साथ मिलकर इसके पहले बिल्ड को जारी किया, जिससे वो दोनों काफी अमीर बन गए। लेकिन कुछ सालों बाद ओगडेन मोरो ने यह कंपनी छोड़ दी और हॉलिडे दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी के इकलौते मालिक बन गए। सभी लोग उन्हें एक भगवान की तरह पूजते थे, क्योंकि उन्होंने लोगों को गेम के जरिए जीने का एक नया तरीका दिया। मगर 7 जनवरी 2040 को उनकी डेथ हो गई। मरने से पहले उन्होंने एक मैसेज छोड़ा था, जिसमें उन्होंने सभी लोगों को बताया कि उन्होंने ओएसिस गेम में एक ईस्टर एग को बनाया है, जिसे उन्होंने कहीं छिपा दिया है। मगर जो भी प्लेयर उस ईस्टर एग को हासिल कर लेगा उसे मेरी कंपनी के हाफ ट्रिलियन डॉलर के स्टॉक विरासत में मिलेंगे और साथ ही पूरा ओएसिस का कंट्रोल भी उसे मिलेगा। मगर उस ईस्टर एग को हासिल करने के लिए तीन चाबियों को हासिल करना होगा, जिसे मेरे गेम के अवतार एनोरक ने बनाई है। उन चाबियों को खुफिया चैलेंजेस को पार करके जीता जा सकता है। इसीलिए उन्होंने कहा कि जिस प्लेयर के पास संकटों से बचने का हुनर होगा वो इन चाबियों को हासिल करके ईस्टर एग तक पहुंच पाएगा। इसीलिए अब सभी प्लेयर उन चाबियों को हासिल करना चाहते हैं। मगर हॉलिडे की मौत को अब पाँच साल गुजर गए, लेकिन कोई भी प्लेयर अभी तक एक भी चाबी को हासिल नहीं कर पाया। फिर अब हमें इस कहानी के मेन हीरो वेड को दिखाया जाता है, जो उन्नीस साल का एक लड़का होता है, जिसके मॉम डैड की बचपन में ही डेथ हो चुकी थी। इसीलिए वो अपनी आंटी एलिस के साथ रहता है, मगर उसका लवर उसे ज्यादा पसंद नहीं करता था। इसीलिए वेड क्रैश यार्ड में बनाए अपने एक वेन रूम में आ जाता है, जहां ओएसिस को खेला करता था। जैसे ही वो आई वो आई के डिवाइस को पहनता है, वो गेम में पहुंच जाता है, जहां उसका पार्जिवल नाम का अवतार था। वेड एक रेस को खेलने के लिए पहुंचता है, क्योंकि हॉलिडे ने अपनी पहली चाबी को इस रेस गेम में ही छिपा रखा था। मगर इस रेस के बहुत टफ होने की वजह से आज तक कोई इसे नहीं जीत पाया, इसीलिए बहुत ही कम प्लेयर इस रेस को खेला करते थे। वेड की एक हंटर्स नाम की टीम थी, जिसमें उसके तीन अवतार दोस्त शामिल थे, जिनके नाम एच, डाइटो और शो थे। मगर वेड इन्हें रियल लाइफ में कभी नहीं मिला था। इस रेस में आई ओ आई कंपनी के प्लेयर्स भी शामिल थे, जिन्हें सिक्सर्स कहा जाता है। आईओआई यानी इनोवेटिव ऑनलाइन इंडस्ट्रीज दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी थी, जो ओएसिस के सूट बनाया करती थी। इसीलिए वो कुछ भी करके ये कॉन्टेस्ट जीतना चाहते थे। आईओआई ने एक सपोर्ट टीम भी बना रखी थी, जो हमेशा हॉलीडे पर research करती थी, ताकि वो उन लेवल को पार करने का कोई तरीका खोज सके। आईओआई का हेड नोलन सोरेंटो था। वेड अपने दोस्त एज के पास पहुंचता है, क्योंकि उसने रेस में उसके लिए आगे स्पॉट रोक कर रखा था। वेड के पास फ्यूल बहुत कम था, इसीलिए वो लास्ट में चला जाता है ताकि वो क्रैश कारों से पैसे को कलेक्ट कर सके। अब रेस स्टार्ट होती है और सभी तेजी से आगे बढ़ने लग जाते हैं, मगर उस रेस में काफी ज्यादा मुश्किलें थी, जिस वजह से बहुत सारे प्लेयर मारे जा रहे थे। वेड उनके कॉइन को कलेक्ट करके फ्यूल ले रहा था, जिससे वो भी तेजी से आगे बढ़ रहा था। बट आगे जाकर उन पर डायनासोर और गोरिल्ला हमला करने लगते हैं। एज का एक टायर ब्लास्ट हो जाता है, जिससे वो आगे नहीं बढ़ पाता और अब सिर्फ वेड और आर्टेमिस नाम की प्लेयर ही बची हुई थी, इसीलिए कॉन्ग द गोरिल्ला वेड पर हमला कर रहा था। वेड उससे बचने की कोशिश कर रहा होता है और वो फिनिश लाइन पर पहुंचने वाला था, मगर उससे पहले ही कॉन्ग ब्रिज तोड़ते हुए आगे आ जाता है, इसीलिए वेड को अपनी कार रोकनी पड़ती है। कॉन्ग नीचे छिप जाता है क्योंकि आर्टेमिस भी उस तरफ आ रही थी। वेड समझ जाता है कि आर्टेमिस उसे मारने वाली है, इसीलिए उसका हाथ पकड़कर उसे बाइक से नीचे गिरा देता है और उस बाइक को कॉन्ग अपने हाथ से मसल देता है। आर्टेमिस काफी परेशान होती है क्योंकि उसकी बाइक टूट चुकी थी। वेड उसे पसंद करता था, इसीलिए उसे कहता है कि मेरा दोस्त तुम्हारी बाइक को ठीक कर देगा और उसे एज की वर्कशॉप पर ले आता है। एज एक मैकेनिक था, इसीलिए वो बहुत सारी चीजें बनाया करता था और उसने वहाँ एक आयरन जाइंट भी बनाया हुआ था। वेड उसे एज की सभी चीजें दिखाने लगता है, मगर एज उसे ऐसा करने से मना करता है। आर्टेमिस उसे अपनी बाइक सही करने के लिए देती है। फिर वो वेड के साथ बातें करने लगती है, जिससे उसे पता चलता है कि हॉलीडे का बहुत बड़ा फैन है। वो उसे पूछती है कि अगर तुम मिस्टर ए को हासिल कर लोगे तो तुम क्या करोगे। वेड बताता है कि रियल वर्ल्ड में मैंने बहुत प्लानिंग कर रखी है, मैं एक बड़ा मेंशन खरीदूंगा और अमीरों की तरह जिंदगी जीऊंगा। तो आर्टेमिस उसे बताती है कि मैं आईओआई से ओएसिस को बचाना चाहती हूँ, मगर तुमने मुझे लेवल जीतने से रोक लिया। वेड कहता है कि मैंने तुम्हें कॉन्ग की वजह से रोका, क्योंकि कॉन्ग कभी किसी को आगे निकलने नहीं देता, जैसे कोई रूल हो। आर्टेमिस कहती है कि हॉलीडे को रूल बनाने से नफरत थी, तभी एच उसकी बाइक को सही कर देता है, इसीलिए उसे अपने पास रख लेती है और वेड से कहती है कि मैं गेम जीत कर रहूंगी और फिनिश लाइन पर तुम्हारा इंतजार करूंगी। वेड को समझ नहीं आता कि अगर हॉलीडे को रूल बनाने से नफरत थी तो उन्होंने रूल क्यों बनाए, इसीलिए वो उस बारे में जानकारी हासिल करने के लिए हॉलीडे जर्नल्स टावर में पहुंचता है, जहां हॉलीडे की सभी यादों को रखा हुआ था, जिन्हें कोई भी थ्री डायमेंशनल वर्चुअल एक्सपीरियंस में देख सकता था। इसीलिए क्यूरेटर की मदद से हॉलीडे की ऑफिस पार्टी का 2000 उनतीस का फुटेज देखता है, जिसमें ओगडेन मोरो हॉलीडे से इस बात को लेकर बहस कर रहे थे कि हमें गेम में कुछ रूल बनाने चाहिए ताकि लोग अपनी नॉर्मल लाइफ भी जी सके, मगर वो ऐसा करने से मना कर देते हैं क्योंकि इन्हें रूल बनाने से नफरत थी और यही उन्होंने फ़र्स्ट लेवल को पार करने का क्लू दिया था कि हमें एक बार पीछे जाना चाहिए, जितना तेज हम पेडल पर पैर रखकर जा सकते हैं। वेट को समझ आ जाता है कि उसे रेस जीतने के लिए आगे नहीं बल्कि पीछे जाना होगा, इसीलिए जब नेक्स्ट डे वापस से रेस स्टार्ट होती है तो सभी अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं। आर्टेमिस भी वेट के पास आती है और उसे परेशान देखकर समझ जाती है कि उसे कुछ पता चला है, इसीलिए वो उससे इस बारे में पूछती है, मगर तभी रेस स्टार्ट हो जाती है, इसीलिए आगे बढ़ने लगती है, मगर वेट आगे नहीं बढ़ता और फुल स्पीड में पीछे जाने लगता है, जिससे वहाँ एक रास्ता खुलता है और वो नीचे ट्रैक पर आ जाता है, जहाँ से वो आगे बढ़ने लगता है, जिससे उसे किसी भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ता और वेट आसानी से फिनिश लाइन पर पहुँच जाता है, जिससे वहाँ हॉलीडे का अवतार एनोरक प्रकट होता है, जो वेट को कहते हैं कि तुम इस रेस को फिनिश करने वाले पहले प्लेयर हो और उसे पहली ब्रोंज की देते हैं, जिसे पाकर वेट बहुत खुश होता है और अब एनोरक उसे दूसरी चाबी को ढूँढने का एक क्लू भी देते हैं। वेट जीतने की वजह से डैशबोर्ड पर पहले नंबर पर आ गया था, जिससे उसके अकाउंट में वन लाख कॉइन भी ऐड हो गए थे। वेट एज के साथ वेपन खरीदने जाता है, जहां वो सबसे पहले होली हैंड ग्रेनेड खरीदता है, फिर एक जेमेकिस क्यूब खरीदता है, जिससे गेम में टाइम को 60 सेकंड तक रिवाइंड किया जा सकता था। और अब आखिर में वो आईओआई का एक्स वन हेप्टिक बोर्ड सूट खरीदता है, जो रियल वर्ल्ड में उसके पास डिलीवर हो जाता है, जिसे पाकर वेट बहुत खुश हो जाता है, क्योंकि यह सूट गेम खेलने का बहुत ही अच्छा अनुभव देता है और इस सूट की मदद से हर एक टच को महसूस किया जा सकता था। वहीं आईओ हेड नोलन सोनेटो को जब इस बात का पता चलता है कि किसी प्लेयर ने ईस्टर एग की पहली चाबी को हासिल कर लिया है तो उसे बहुत गुस्सा आता है और वो गेम में अपने एक किलर दोस्त आयरोक से मिलने आता है, जिसे वो पारविजल को मारने की सुपारी देता है, क्योंकि गेम में वेट के अवतार का ही नाम था। आयरोक नोलन को बताता है कि पार्जियल गेम जीतने की वजह से सुपरस्टार बन गया है, इसीलिए मुझे उसे मारने की तीन गुना कीमत चाहिए। नोलन इसके लिए मान जाता है। अब वेट के दोस्तों को भी पता चल गया था कि पहली लेवल को कैसे पार करना है, इसीलिए वो भी पहली लेवल को पार करके की हासिल कर लेते हैं और इस तरह से उनकी टीम हाई फाइव बन जाती है, जो डैशबोर्ड पर टॉप फाइव में थे। वेट एनोरक के सेकंड क्लू को पढ़ता है, जिसकी पहली थी एक क्रिएचर अपनी क्रिएशन से नफरत करता है, एक छिपी हुई की एक छलांग नहीं है, इसीलिए अपने कदम पीछे हटाओ, अपने अतीत से बचो और आखिरी में जेड की भी तुम्हारे पास होगी। वेड इसे समझ जाता है कि हॉलीडे अपने किसी अतीत से बचने की कोशिश कर रहे थे, इसीलिए इस बारे में जानने के लिए हॉलीडे जर्नल में पहुंच जाता है, जहां सभी प्लेयर उसे देखकर खुश होते हैं, क्योंकि वो गेम जीतने की वजह से एक स्टार बन गया था। सभी उसके साथ सेल्फी लेने लगते हैं। तभी वहाँ एक मास्टर आकर वेड को अपने साथ ले जाता है, मगर वो आर्टेमिस होती है जो वेड को डरा देती है और उसे बताती है कि अगर तुम फेमस हो गए हो इसीलिए अब तुम्हें सेफ़ रहने के लिए अपना भेष बदलना होगा। और उसे एक सुपरमैन की तरह एक ग्लासेस और सूट पहना देती है। फिर वो क्यूरेट के पास जाकर हॉलीडे और उनके दोस्त ऑगडन मोरो का एक वीडियो देखते हैं, जिसमें उन्हें पता चलता है कि सोरेंटो पहले हॉलीडे के पास एक इंटर्न के रूप में काम करता था। साथ ही उन्हें यह भी पता चलता है कि हॉलीडे किरण नाम की लड़की के साथ डेट पर गए थे, जहां उन्होंने साथ में मूवी देखी थी और किरण डांस करना चाहती थी। आर्टेमिस कहती है कि किरण अंडरवुड तो ओगडन मोरो की वाइफ थी। वेड उसे बताता है कि यह बहुत पुरानी बात है, जब किरण और मोरो की शादी नहीं हुई थी, मगर हॉलीडे उसे अपने दिल की बात नहीं कह पाए, जिससे वो इतने दुखी हुए कि किरण का नाम हॉलीडे जर्नल्स में और कहीं नहीं है। क्यूरेट कहता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो उन दोनों की ज़िंदगी का अहम हिस्सा थी। तो वेड उसे कहता है कि मैं अपने सारे कोइन की तुम्हारे साथ बेट लगा सकता हूँ कि हमने अभी जो फुटेज देखी, उसके अलावा हॉलीडे ने केरन का नाम कभी नहीं लिया। क्यूरेट अपनी फाइल्स में केरन अंडरवुड का नाम सर्च करता है, मगर उसे वेड के बताए हुए वीडियो के अलावा केरन का और कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता। वेड आर्टेमिस को बताता है कि हॉलीडे ने जानबूझकर इस वीडियो के अलावा वेड के सारे रिकॉर्ड मिटा दिए, क्योंकि ज़रूर इसमें ही दूसरी चाबी का राज छुपा होगा। क्यूरेट वेड को बताता है कि तुम सही थे, मैं बेट हार गया और उसे एक कोइन देता है। आर्टेमिस वेड को कहती है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ, तुम मुझे डिस्ट्रिक्टेड ग्लोब के डांस क्लब में रात दस बजे आकर मिलना और वो वहाँ से चली जाती है। क्यूरेट कहता है कि वो तुम्हें पसंद करने लगी है। रात को वेड तैयार होकर डांस क्लब में पहुँच जाता है, जहाँ लोग पारविजल यानी वेड को देखकर उसके साथ फ़ोटो क्लिक करने लगते हैं और एक लेडी आयरो को इस बारे में इन्फॉर्म कर देती है कि वेड यहाँ क्लब में मौजूद है। तभी वहाँ आर्टेमिस आ जाती है, जिसने काफ़ी ब्यूटीफुल ड्रेस पहनी थी। वेड उसकी तारीफ़ करता है, तभी वहाँ आयरोक भी आ जाता है, जो उन दोनों की बातों को सुनने लगता है। आर्टेमिस वेड को बताती है कि हॉलीडे ने गेम में ये डांस क्लब केरन के लिए बनाया था, क्योंकि उसे डांस बहुत पसंद था। फिर वो दोनों साथ में डांस करने लग जाते हैं। वेड आर्टेमिस को कहता है कि मैं सोच रहा था शायद ये अच्छा होता अगर हम रियल वर्ल्ड में मिलते। आर्टेमिस कहती है कि तुम निराश हो जाओगे और तुम मुझे पसंद नहीं करोगे। वेड उसे कहता है कि चाहे तुम जैसे भी हो, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और मैं तुम्हारा असली नाम जानना चाहता हूँ, पर वो हंसने लगती है। वेड उसे अपना असली नाम बता देता है कि मैं वेड वाटर्स हूँ। आयरोक भी ये सुन लेता है। आर्टेमिस उस पर गुस्सा करती है कि हम यहाँ किसी को अपना नाम नहीं बताते, इससे हमारी जान को खतरा हो सकता है। तभी वहाँ आयरो के मैसेज की वजह से आईओआई की आर्मी वेड पर हमला करने के लिए आ जाती है। आर्टेमिस वेड को बचाने लगती है, मगर आयरोक भी उन पर हमला कर देता है, जिससे वो दूर गिर जाते हैं और अब उन्हें बचने का कोई तरीका नज़र नहीं आता। इसीलिए वेड अपना खरीदा हुआ जब एक इस क्यूब का इस्तेमाल करता है, जिससे टाइम साठ सेकंड पीछे होने लगता है और वो दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। आर्टेमिस वेड पर गुस्सा करती है कि यह कोई गेम नहीं है, मैं आईओआई को रोकने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इनकी वजह से लोगों की जानों को खतरा हो रहा है और मेरे डेट की मौत आईओआई लॉयल्टी सेंटर में हुई थी, क्योंकि उन्होंने आईओआई से गियर उधार लिए थे और अपना कर्जा नहीं चुका पाए, इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो आईओआई को खत्म कर देंगे, पर वो ऐसा कभी नहीं कर पाए और बीमार होने की वजह से मारे गए। और अब मैं तुम्हें छोड़ रही हूँ क्योंकि तुम्हारा ध्यान कहीं और है और वहाँ से चली जाती है। वेड अपने गियर को उतार देता है और बहुत दुखी होता है। वहीं आयरोक सोरेंटो को वेड की रियल वर्ल्ड की पहचान बता देता है कि अवतार पारविजल का असली नाम वेड वाटर्स है, इसीलिए वो वेड के ग्लासेस से उसे कांटेक्ट करता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक ऑफ़र है। वेड जैसे ही उस डिवाइस को पहनता है तो वेड अपने अवतार में सोरेंटो के ऑफ़िस में पहुँच जाता है, जहाँ वो एक होलोग्राम की फॉर्म में था। वेड सोरेंटो कहता है कि तुम्हारी प्लेइंग रिंग बहुत अच्छी है, तो सोरेंटो से बताता है कि अगर तुम भी हमारे साथ आईओआई में काम करोगे तो मैं तुम्हें भी ऐसी रिंग दे सकता हूँ। साथ ही तुम्हें कोलंबस में एक अपार्टमेंट और आईओआई के सारे गैजेट भी मिलेंगे। वेड उस रिंग पर सोरेंटो की रिंग के पासवर्ड को देख लेता है। सोरेंटो से कहता है कि तुम्हें मेरे लिए उन तीनों चाबियों को हासिल करना होगा और मुझे वो ईस्टर एग चाहिए, उसके बदले मैं तुम्हें 25 मिलियन डॉलर्स दूँगा। वेड इतने सारे पैसे के ऑफ़र की वजह से सोच में पड़ जाता है, मगर वो सोरेंटो का साथ देने से मना कर देता है क्योंकि उसे पता था कि उसके इरादे नेक नहीं है और वो ओएसिस को अपने कब्जे में लेना चाहता है, जिससे वो सभी लोगों को कंट्रोल करेगा। सोरेंटो से कहता है कि अगर तुम मेरा साथ नहीं दोगे तो भी मैं उस ईस्टर एग को हासिल करके रहूँगा, क्योंकि तुम अब ज़िंदा नहीं रहोगे। मुझे पता है कि तुम यूनिट 56 के में रहते हो। वेड इससे परेशान हो जाता है और अपनी आंटी एलिस को बचाने के लिए घर की तरफ़ भागने लगता है, क्योंकि वो इस वक्त अपनी ट्रेश यार्ड वाली वेन में था। सोरेंटो के ड्रोन एलिस के अपार्टमेंट के साथ सारे कंटेनर को बॉम्ब से उड़ा देते हैं और वेड के सामने ही वो सारे कंटेनर ब्लास्ट हो जाते हैं। वेड इससे काफ़ी दुखी होता है और वापस अपनी वेन में आ जाता है, जहाँ डाइटो शो और आर्टेमिस से कांटेक्ट करने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी कोई आदमी उसे पकड़कर बेहोश कर देता है और उसे आर्टेमिस के पास ले जाता है और उसे बताती है कि मेरा असली नाम समानता है और मेरे अवतार का नाम ही आर्टेमिस है। फिर वो दोनों बातें करते हैं। समानता के फेस पर एक बर्थ मार्क था जिसे वो छिपा रही थी। वेड उसे कहता है कि मैं इससे बिल्कुल भी निराश नहीं हुआ। वेड को बाहर की आवाज़ से एहसास होता है कि हम गेम की वजह से अपनी रियल लाइफ भूल गए और वो दोनों किस करने लगते हैं। तभी समानता को हॉलीडे का दूसरा क्लू समझ आ जाता है और वो दोनों गेम में जाने के लिए सूट पहन लेते हैं और वेड को बताती है कि हॉलीडे केरन से प्यार करता था और जब वो उसके साथ फ़िल्म देखने गए तो उनके पास उसे किस करने का मौका था, मगर उन्होंने वो गवा दिया और अब वो समझ जाते हैं कि हमें उस मूवी के डे में जाना होगा जब हॉलीडे और केरन साथ में मूवी देखने गए थे ताकि उन्हें दूसरी चाबी मिल सके। वेड उसे की लिस्ट दिखाता है जो हॉलीडे ने देखी थी।
और वो बहुत सारी थी, जिससे समानता को कुछ समझ नहीं आता। तो वेड उसे कहता है कि हमें हॉलीडे के क्लू को याद रखना चाहिए कि एक क्रिएटर अपनी क्रिएशन से नफरत करता है, जिससे उसे पता चल जाता है कि वो द शाइनिंग हॉरर फ़िल्म देखने गए होंगे, क्योंकि स्टीफन किंग की बुक पर आधारित थी, मगर वो इस फ़िल्म से नफरत करते थे और अब क्रिएटर उन्हें उस सिनेमा हॉल में छोड़ देता है, जहाँ हॉलीडे मूवी देखने गए थे और उन्हें एक टाइपराइटर से पता चलता है कि उनके पास चाबी ढूँढने के लिए सिर्फ़ फाइव मिनट है। एच को वहाँ दो गर्ल दिखाई देती है, इसीलिए उनके पीछे जाता है, मगर वहाँ लिफ्ट से बहुत सारा रेड ब्लड निकलने लगता है, जिससे एच बहता हुआ जाने लगता है। वो हॉलीडे की एक फ़ोटो को पकड़ लेता है, मगर वो फट जाती है। फिर जब वो आगे जाता है तो उसका कुछ ज़ॉम्बी से सामना होता है, जो उस पर हमला करने लग जाते हैं, मगर वो किसी तरह खुद को बचा लेता है और आर्टिमिस और वेड उसे बाहर निकाल लेते हैं। एच उन्हें केरन और हॉलीडे की फ़ोटो दिखाता है, जिससे समानता को समझ आ जाता है कि हॉलीडे हॉरर मूवी से नहीं, बल्कि किसी लड़की को किस करने से डरता था और तभी उसे सॉन्ग की आवाज़ सुनाई देती है और जब वो उस रूम में जाते हैं तो वहाँ बहुत सारे ज़ॉम्बीज डांस कर रहे होते हैं, जिनमें उन्हें केरन भी नज़र आती है और अब समानता उन ज़ॉम्बी से होती हुई केरन के पास पहुँच जाती है और उसे डांस करने को कहती है। तभी वो जगह बदल जाती है और वहाँ हॉलीडे का अवतार एनोरक प्रकट होता है, जो उसे जेट की देते हैं और अब उन्होंने लेवल टू को भी पार कर लिया था और समानता को वहाँ लेवल थ्री का भी क्लू मिलता है। वहीं अब सोरेंटो को भी पता चल जाता है कि वेड अभी भी ज़िंदा है, इसीलिए अपनी साथी फिनाले को उसे मारने के लिए लगा देता है। फिनाले को समानता के उस आदमी के बारे में पता चल जाता है जिसने वेड को किडनैप किया था और उसे अपने आईओआई ड्रोन की मदद से ढूंढ लेती है और अब वो अपने ड्रोन और सैनिकों के साथ समानता के अंडे पर हमला कर देते हैं। समानता वेड को लेकर वहाँ से भागने लगती है और उसे एक खुफिया गेट से बाहर निकाल देती है, मगर वो खुद आईओआई के आदमियों का ध्यान भटकाने के लिए वहीं रुक जाती है, जिससे वो लोग समानता को पकड़ लेते हैं। फिनाले उसे कहती है कि तुम पर तुम्हारे पिता का बहुत सारा कर्जा है, इसीलिए तुम्हें आईओआई लॉयल्टी सेंटर में भेजा जाएगा। वहीं वेड एक खुफिया रास्ते से गली में बाहर निकल जाता है, जहां एक लड़का उसे पकड़ लेता है और उसे बताता है कि मैं ही एच हूँ और वो उसे अपने साथ अपनी वेन के पास लेकर जाता है, मगर वहाँ आईओआई ड्रोन उसकी वेन को चेक कर रहा था और उनकी तरफ़ आने लगता है, लेकिन तभी पीछे से एक लड़का आकर उस ड्रोन को तोड़ देता है और वो वेड को बताता है कि मैं डाइटो हूँ और मेरा असली नाम तोशिरो है और हमें समानता का मैसेज मिला था, इसीलिए हम तुम्हें यहाँ लेने के लिए आ गए। और आईओआई को हॉलीडे के तीसरे चैलेंज के बारे में भी पता चल गया है। अब वो वहाँ से वेन से निकल जाते हैं। फिनाले भी उन्हें वहाँ से जाते हुए देख लेती है। वेड को वहाँ वेन में शो भी दिखाई देता है, जो एक ग्यारह साल का लड़का था और उसका असली नाम जो था। वेड एच को बताता है कि हमें समानता को बचाना होगा। तो एच उसे कहता है कि तुम सोरेंटो की रिंग को देख चुके हो और उसके पासवर्ड को भी जानते हो, इसलिए हम उसे चेक कर सकते हैं। वही हम समानता को देखते हैं जिसे बाकी कर्जदार के साथ लॉयल्टी पॉइंट में बंद किया हुआ था और उसे ओएसिस गेम की जेल में काम करवाया जा रहा था।
वो अपने हेलमेट को उतारने की कोशिश करती है, मगर वो लोग था। वहीं हम सोरेंटो को एक केसल में देखते हैं, जहाँ एक आईओआई ऑफिसर सोरेंटो के अवतार को बताता है कि यहाँ जो अटारी छब्बीस सौ वीडियो गेम है, वो हॉलीडे का तीसरा चैलेंज है। इसीलिए हमारे सभी प्लेयर इस गेम को जीतने में लगे हुए हैं, मगर वहाँ मौजूद बर्फ़ एक मिनट में टूट जाती है, जिससे सभी प्लेयर मारे जा रहे थे। सोरेंटो वहाँ आयरो को बुला लेता है। वो अपने साथ ओसु बोसोप को लेकर आया था। वो एक बहुत ही पावरफुल शील्ड बना सकता था। आयरो उसे मंत्रों की मदद से एक्टिवेट कर देता है, जिससे उस केसल के चारों तरफ़ एक शील्ड बन जाती है। वहीं वेड और उसके दोस्त सोरेंटो की रिंग को हैक कर लेते हैं, जिससे उसे ऐसा लगता है जैसे वो उसके सामने रियल में खड़े हों और उस पर गन पॉइंट कर देते हैं और पूछते हैं कि समानता कहाँ है। तो उसे उस रॉयल्टी पोर्ट का नंबर बता देता है जिसमें समानता मौजूद थी और अब वो समानता से कांटेक्ट कर लेते हैं। वेड समानता को बताता है डूम के एक केसल में है और उन्होंने बाकी सभी को प्लेनेट डूम पर पहुँचने से रोकने के लिए एक फोर्स फ़ील्ड से उस केसल को कवर कर लिया है और उस ऑर्ब को सिर्फ़ अंदर से ही बंद किया जा सकता है। वेड उसे कहता है कि हमें पहले तुम्हें सेल से बाहर निकालना होगा और उसे बताता है कि उस सेल में ऊपर की तरफ़ एक लीवर है। समानता उस लीवर के कवर को हटा देती है और उसे ऑफ़ कर देती है, जिससे उसका हेलमेट और हथकड़ियाँ खुल जाती है। वहीं सोरेंटो को भी रिफ्लेक्शन से पता चल जाता है कि यह सब एक भ्रम है, इसीलिए वो अपने ग्लासेस को हटा देता है और अब उसे बहुत गुस्सा आता है और वो फिनाले के पास जाता है और वो देखता है कि समानता वहाँ से भाग गई है, इसीलिए उस पर गुस्सा करता है और उसे कहता है कि ढूंढो। वही समानता भागी नहीं थी, बल्कि वो आईओआई की ड्रेस में सोरेंटो के रिग में पहुँच जाती है, जहाँ से वो ओसु बॉक्स ऑर्ब के स्पेल के बारे में बात कर लेती है, जिससे उसे बंद किया जा रहा था। वहीं वेड भी डूम प्लेनेट पर पहुँच जाता है, जहाँ से वो ओएसिस के सभी प्लेयर को लाइव आकर बताता है कि मैं पार्जुअल हूँ, जिसने फ़र्स्ट की को सबसे पहले प्राप्त किया था, पर हमारा फ्यूचर खतरे में है, क्योंकि आईओआई ने हॉलीडे के कॉन्टेस्ट को जीतने के लिए सभी हदों को पार कर दिया है और आईओआई ओएसिस पर कब्जा करना चाहता है, इसीलिए हम सभी को साथ मिलकर उसे रोकना होगा, क्योंकि सोरेंटो को लगता है कि हम उसके खिलाफ जंग नहीं कर सकते। ओएसिस के सभी प्लेयर डूम प्लेनेट पर वेड की मदद करने के लिए आने लगते हैं और एच ने भी अपने आयरन जायंट सूट को एक्टिवेट कर लिया था। वहीं सोरेंटो भी अपने रिंग में आता है, मगर उससे पहले ही वहाँ से समानता निकल जाती है और वो बाहर सिक्सर्स के साथ ही डिवाइस से जुड़ जाती है, जिससे वो अभी उस शील्ड के अंदर सिक्सर्स टीम के पास पहुँच जाती है और उस ऑप को बंद करने के लिए आगे बढ़ने लगती है। वहीं सोरेंटो भी वापस ओएसिस में पहुँच जाता है, जो वेड की सेना को देखकर डर जाता है और उसे बहुत गुस्सा आता है कि वेड ने सभी प्लेयर को हमारे खिलाफ कर दिया। वेड अपने सभी साथियों के साथ उस फोर्स फ़ील्ड पर हमला करने लग जाता है, मगर वो फ़ील्ड अनब्रेकेबल थी, इसीलिए वो नहीं टूटती।
वहीं समानता उस ऑर्ब के नज़दीक पहुँच जाती है, मगर वहाँ गार्ड मौजूद था, इसीलिए वो अपने एक ड्रोन बोट को उस ऑर्ब के पास भेजती है और उससे वो स्पेल बोलती है, जिससे वो फोर्स स्पीड हट जाती है और अब सभी तेज़ी से उस तीसरी चाबी को पाने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। आईओआई के सोल्जर और रोबोट उन्हें रोकने आते हैं, जिससे उन सभी के बीच एक खतरनाक फाइट होने लगती है। समानता भी वेट के पास पहुँच जाती है, तभी सोरेंटो भी उन्हें रोकने के लिए अपने मेगा गोडजिला रोबोट को एक्टिवेट कर लेता है, जो आयरन जायंट को भी जला देता है, जिससे एज बहुत कमज़ोर पड़ जाता है। अब डाई तो खुद को एक जायंट रोबोट में बदलकर गॉडजिला से फाइट करने लगता है, मगर वो अभी उससे नहीं जीत पाता और उसका सूट वापस से नॉर्मल हो जाता है, जिससे गॉडजिला उसे अपने हाथ में पकड़ लेता है और उसे जलाकर खत्म कर देता है, जिससे डाइटो वापस से शून्य हो जाता है। तभी आयरन जायंट और समानता मिलकर वापस से गॉडजिला पर हमला कर देते हैं। समानता गॉडजिला में मौजूद सोरेंटो के पास एक बॉम्ब फेंक देती है, जिससे गॉडजिला पूरा ब्लास्ट हो जाता है। वेड शो के साथ केसल की तरफ़ बढ़ने लगती है, मगर आयरोक केसल के ब्रिज को तोड़ देता है, मगर तभी आयरोक आकर उन्हें दूसरी साइड पर भेजने लगता है, लेकिन शो आयरोक पर हमला करके उसका एक हाथ काट देता है और वो दूसरी तरफ़ आ जाते हैं, मगर आयरन जाइंट नीचे लावे में गिरकर खत्म हो जाता है। वहीं सोरेंटो को पता चल जाता है कि समानता उसके लोगों में ही छिपी हुई है, इसीलिए उसे ढूँढने लगता है। वेड को भी ये बात पता थी, इसीलिए वो उसे आईओआई से निकलने को कहता है, मगर वो नहीं सुनती तो वेड उसके अवतार को खत्म कर देता है, जिससे वो आईओआई से बाहर निकल जाती है और बाहर उसे एच और डाइटो अपनी वेन में ले लेते हैं। वहीं वेड और शो पर आईओआई के लोग हमला कर देते हैं, लेकिन वेड उन पर हैंड ग्रेनेड का यूज़ करके सभी को खत्म कर देता है और वो उस गेम मशीन के पास पहुँचता है, जहाँ उन्हें गेम खेलना था। वो देखते हैं कि वहाँ एक आईओआई सोल्जर खेल रहा था और वो जैसे जीता है, वो भी बर्फ़ में गिर जाता है, जिससे वेड को समझ आता है कि इस गेम को जीतना नहीं है, बल्कि हमें एडवेंचर करना है, क्योंकि हॉलीडे ने कहा था कि वह चाबी अदृश्य है और वो किसी डार्क रूम में छिपी हुई है। वेड कहता है कि हमें गेम में उसे ढूंढना होगा और वो उस गेम को खेलने लगता है, मगर तभी वहाँ सोरेंटो आयरो के साथ आ जाता है और वो शो को पकड़ लेते हैं। सोरेंटो वेड को कहता है कि मैं तुम्हें आखिरी मौका देता हूँ, मेरी टीम में आ जाओ, मैं तुम्हें पचास मिलियन डॉलर दूँगा। वेड कहता है कि मैं ऐसा नहीं करूँगा। तो आयरो सोरेंटो को कैटाक्लिस्ट वेपन देता है, जिससे ओएसिस के सभी अवतार को मिटाया जा सकता था। इसीलिए उसे कहता है कि मैं जानता हूँ कि हॉलीडे का यह कंपटीशन तुम्हारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। वेड उसे कहता है कि मैं ओएसिस का फ्यूचर कभी तुम्हारे हाथ में नहीं आने दूँगा। तो सोरेंटो उस कैटाक्लिस्ट वेपन को एक्टिवेट करने लगता है। वेड उसे लात मारकर दूर फेंक देता है और अब वो दोनों लड़ने लग जाते हैं और वेड सोरेंटो को दूर फेंक देता है। मगर वो उस कैटाक्लिस्ट वेपन के पास जाकर गिरता है, जिससे अब वो उसे एक्टिवेट कर देता है। वेड उसे रोकने की कोशिश करता है, मगर उसे नहीं रोक पाता और अब कैटाक्लिस्ट वेपन की वजह से एक बहुत बड़ी लहर उठती है और ओएसिस के सभी अवतार को खत्म कर देती है, जिससे अब ओएसिस में कोई भी प्लेयर एक्टिवेट नहीं रहता।
और टॉप फाइव में से भी पार्जिवल और उनकी टीम के नाम हट जाते हैं, लेकिन तभी पार्जिवल वापस से ज़िंदा हो जाता है और ये सब क्यूरेटर के बेट जीतने पर दिए कोइन की वजह से हुआ था, क्योंकि उन्होंने उसे एक एक्स्ट्रा लाइफ दी थी। सोरेंटो इससे परेशान हो जाता है, वहीं फिनाले एज की वेन को ट्रैक कर लेती है और वो सोरेंटो को इस बारे में बता देती है, इसलिए उन्हें मारने के लिए अपना ट्रक लेकर निकल जाता है। वहीं सभी प्लेयर अभी भी वेट को देख रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ लाइव ब्रॉडकास्ट हो रहा था। वेट गेम को एक एडवेंचर की तरह खेलता है और एक डार्क रूम पहुंचकर उस गेम को जीत लेता है, जिससे वहाँ एनोरोक प्रकट होते हैं, जो उसे तीसरी की देते हैं और अब वेट के सामने एक डोर आ जाता है, जिसमें उसे हासिल की हुई तीनों चाबियों को लगाना था, लेकिन तभी सोरेंटो उनकी वेन पर हमला करने लगता है, जिससे वेट को चाबियाँ लगाने में दिक्कत हो रही थी, मगर फिर भी वो किसी तरह उन तीनों की को डोर में लगा देता है और वो स्टार एक रूम में पहुँच जाता है, जहाँ एनोरक उसे कहते हैं कि तुम्हें अब ओएसिस के पेपर पर साइन करना होगा और ये ओएसिस तुम्हारा होगा और उसे पेन देते हैं। वेट जैसे ही उस पेपर पर साइन करने लगता है, तभी उसे याद आता है कि उसका एक टेस्ट है, क्योंकि हॉलीडे ने भी मोरो के साथ कॉन्टेक्ट करके यही गलती की थी। वो अकेले ओएसिस के मालिक बने थे और ये उनकी सबसे बड़ी गलती थी, इसलिए उन्हें कहता है कि आपने जो गलती की वो मैं नहीं करूँगा। एनोरा इससे खुश होते हैं कि वेड ने उनका टेस्ट पास कर लिया और अब हॉलीडे अपने असली रूप में आ जाते हैं और वो जगह भी उनके घर में बदल जाती है जहाँ पले बड़े थे। हॉलीडे उसे ओएसिस को ऑफ़ करने का एक स्विच भी दिखाते हैं, जिससे ओएसिस को कभी भी बंद किया जा सकता था। फिर उसे बताते हैं कि मैंने ओएसिस को इसलिए बनाया क्योंकि मुझे रियल वर्ल्ड में कभी घर जैसा महसूस नहीं हुआ। मैं नहीं चाहता था कि रियल वर्ल्ड में लोगों के साथ कैसी दोस्ती करनी है, इसलिए मैं डर गया और मेरा पूरा जीवन ओएसिस में ही समाप्त हो गया और मुझे उम्मीद है कि तुम इस बात को समझोगे। और उसे ईस्टर एग देते हैं। तभी रियल वर्ल्ड में सोरेंटो एज की वेन को हिट कर देता है, जिससे उनकी वेन रुक जाती है और सोरेंटो वेट पर गन पॉइंट कर देता है। मगर वो देखता है कि वेट को ईस्टर एग मिल चुका है। तभी वहाँ पुलिस भी आ जाती है जो सोरेंटो को अरेस्ट कर लेती है। वेट भी अब अपने ग्लासेस निकाल देता है और समानता को किस कर लेता है, क्योंकि हॉलीडे की तरह गलती नहीं करना चाहता था। तभी वहाँ ओगडेन मोरो भी वेट से मिलने आ जाते हैं, जिन्हें देखकर वो शॉक्ड रह जाते हैं। मोरो वेट को बताते हैं कि अब से तुम ही ओएसिस के मालिक हो और उसे पेपर पर साइन करने को कहते हैं। वेट कहता है कि मैं इस ओएसिस को अपने सभी दोस्तों के साथ बांटना चाहता हूँ और हम पाँचों ही इसके मेंबर रहेंगे। मोरो भी उसके इस फैसले से खुश होते हैं और अब सभी बहुत खुश थे क्योंकि वो सभी लोगों के हीरो बन चुके थे। वेड मोरो से पूछता है कि आपने हमें इतनी जल्दी कैसे ढूंढा, तो उसे एक कॉइन देते हैं जिससे वेड समझ जाता है कि मोरो ही क्यूरेटर थे और अब वो भी उनके साथ ओएसिस में काम करने को तैयार थे ताकि उसे अच्छे से चला पाए। और अब आईओआई कंपनी बंद हो चुकी थी और ना ही अब कोई रॉयल्टी सेंटर था जहां प्लेयर्स को कैद किया जाए। और साथ ही वेड और उसके साथियों ने ट्यूसडे और थर्सडे को ओएसिस को बंद करने की घोषणा की ताकि सभी लोग अपनी नॉर्मल लाइफ को भी जी सके। वेड और समाता भी अब साथ में रहने लग गए थे और यहीं पर इस मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और आप नेक्स्ट कौन सी मूवी का एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं उस फिल्म का नाम भी कमेंट कर देना। और साथ ही इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.